आपकी स्क्रीन पर मैं बुक का वो कंटेंट वाला पेज खोल रहा हूँ जो आपके बुक में अगर नहीं है आपके पास, अभी हो सकता है बहुत से लोगों के पास बुक नहीं होगी, तो जिनके पास भी बुक नहीं है वो लोग यहाँ से पहले देख लीजिए कि क्या-क्या कंटेंट आपके पास है। तो जिन्होंने वो लास्ट क्लास देखी थी उसमें उनको बताया था मैंने कि मॉड्यूल ए में इकोनॉमिक्स कवर है। अब इकोनॉमिक एनालिसिस है इसका नाम, इकोनॉमिक एनालिसिस, हाँ इकोनॉमिक एनालिसिस है, मींस बेसिक इकोनॉमी को उन्होंने लिया हुआ है।
एनालिसिस।
और इकोनॉमी के भी आप यकीन मानिए ये जो जितने चैप्टर हैं बहुत ही अच्छे चैप्टर है, ठीक है। सबसे पहले fundamental of economics, micro economics, macro economics और टाइप ऑफ इकोनॉमिक्स। इस मॉड्यूल के, इस जो ए मॉड्यूल है उसके बारे में एक बात और बताऊं, मुझको ये मॉड्यूल सबसे आसान लगता है आपकी इस बुक के चारों मॉड्यूल में से, ठीक है। जिसने अगर इकोनॉमिक्स को थोड़ा सा ही पढ़ा हुआ उसके लिए बहुत आसान है, जिसने इकोनॉमिक्स पहले नहीं पढ़ी उसे यहाँ शुरू करनी पड़ती है। और बैंक में यहाँ पे तो बेसिक इकोनॉमिक्स में आप लोग काफ़ी चीज़ें जान लेते हैं, तो बहुत टफ नहीं होने वाला है और मेरे हिसाब से इजी मॉड्यूल है, ठीक है। कोर्स कवरेज की अगर हम बात करें तो 15 से 20 मार्क्स आपके इसमें आते हैं और मैं इसको कैटेगराइज करता हूं कि 15 से 20 मार्क्स जो हैं हमारे जो यूनिट हैं, मैं यहीं पर लाइन खींच के बताऊंगा कि कितने से क्या चीज़ आती है। जैसे मान लिया आपका केस स्टडी की बात आती है, आप लोग कहते हैं केस स्टडी, ठीक है। तो केस स्टडी का अगर मैं ये वाला कॉलम केस स्टडी का ले लूं, केस स्टडी, तो इस केस स्टडी में अगर मैं एग्जाम की बात करूं तो एक ये वाला टॉपिक है, इसमें से आती है, एक आपका जीडीपी कॉन्सेप्ट है, इसमें से आती है, एक आपका यूनियन बजट है, इसमें से आती है। बाकी जो टॉपिक हैं उसमें एग्जैक्टली बड़ी केस स्टडी नहीं आती, ठीक है। और जो थ्योरी की बात करें तो जो ईच एंड एवरी चैप्टर है वो आपको 2 मार्क्स के हिसाब से रखता है। और अगर आपको केस स्टडी की बात करें तो 10 टू 15 मार्क्स की केस स्टडी इसमें से, और ऐसे ही 10 टू 15 मार्क्स की आपकी जो क्वेश्चंस होते हैं टॉपिक से उठ के, ठीक है। इकोनॉमिक एनालिसिस में क्या है, पहला तो फंडामेंटल है, और आप जब भी इकोनॉमिक्स, चाहे आप ट्वेल्थ की, ग्रेजुएशन की या आप, अ, पीजी की, पोस्ट ग्रेजुएशन की कोई भी बुक उठाएँगे तो उसमें ये दो चैप्टर आपको जरूर मिलेंगे। मींस इकोनॉमी का जो सप्लाई एंड डिमांड का कॉन्सेप्ट है वहाँ से आपकी बेसिक इकोनॉमी शुरू होती है, ठीक है। मनी सप्लाई, ये आपके बैंक रिलेटेड टॉपिक है कि मनी सप्लाई, मनी कहाँ कहाँ से प्रोड्यूस होती है, कैसे करते हैं और वो इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर कैसे करती है, इन्फ्लेशन के लिए कौन-कौन से फॉर्मूले यूज होते हैं, कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब एक और टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग, थ्योरीज ऑफ इंटरेस्ट क्यों होती है, कोई मुझे आंसर देगा इसका आपके बैंकिंग में क्या फायदा है? थ्योरीज ऑफ इंटरेस्ट, बैंक का जो ट्रेजरी डिपार्टमेंट है जो डिपॉजिट पर रेट ऑफ इंटरेस्ट तय करता है, उसमें इससे रिलेटेड थ्योरीज दी हुई है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कब ज्यादा होगा कब कम होगा, उससे रिलेटेड थ्योरीज हैं और इसका सिंथेसिस दिया हुआ है कैसे ये डिसाइड होता है कि रेट कहाँ पर ओके हो रहा है, कहाँ पर ज्यादा चल रहा है, कहाँ कम चल रहा है, ठीक है। फिर बात आती है बिजनेस साइकिल। बिजनेस साइकिल क्यों है कि आप किसी भी जो भी आपका बिजनेस लोन करते हैं, बिजनेस लोन करते समय आपको ये थ्योरेटिकल पॉइंट क्लियर होने चाहिए कि ये बिजनेस साइकिल का मतलब है बिजनेस किस समय जो उसकी बैलेंस शीट वगैरह बता रही है उसके अकॉर्डिंग वो बिजनेस उसका कौन से स्टेज पर है, ठीक है, ग्रोथ स्टेज पर है, मैच्योरिटी पर है, डिक्लाइन है, रिसेशन है, डिप्रेशन है, तो इस तरह से, ठीक है। उसके बाद आता है Indian economy and various sector of economy, ये भी कोर जो है इकोनॉमी का वो है टॉपिक। अच्छा, एक बात और बताऊँ मैं, ये जो मॉड्यूल है कई बैंकों में प्रमोशन पॉलिसी में इकोनॉमिक एनालिसिस या इकोनॉमिक मॉड्यूल का एक पाँच सात क्वेश्चन आते हैं, वो आपके क्वेश्चन इन टॉपिक से बाहर नहीं आते। अगर आप प्रमोशन के लिए भी वो हैं, इवन कुछ आपके में से कुछ ऐसे लोग भी हैं जो आरबीआई का ग्रेड बी का एग्जाम, ऑफिसर ग्रेड बी का एग्जाम देना चाहते हैं, देते हैं, तैयारी करते हैं मेंस की, उनके लिए भी ये 11 टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट, खास कर से जिन टॉपिकों को मैं कवर कर रहा हूँ, क्योंकि जब मैं इन टॉपिक को कवर करता हूँ 1999 में मैंने एमए इकोनॉमिक्स किया, उसके बाद बैंकिंग में रहे, कुछ प्रैक्टिकल समझे, कुछ थ्योरी समझे, कुछ न्यूज़ पेपर पढ़ी, कुछ मैगजीन पढ़ी, उसके बाद फिर 2014 में एमबीए में दोबारा बहुत रिग्रेसिव उसमें पढ़ी। तो ये यूनिट्स जो मैं एक्सप्लेन करता हूँ अपने उन पूरे सारे एक्सपीरियंस से करता हूँ और माफ़ करना दोस्तों, मेरे पास इसके एमसीक्यू नहीं है और मेरे पास समय भी नहीं है उसे बनाने का, क्योंकि जब मैं एमसीक्यू बनाऊंगा तो वो डिफरेंट तरह के होंगे और मैं कैजुअल अप्रोच एमसीक्यू में रखना नहीं चाहता।
नहीं, एमसीक्यू का जरूरत नहीं रहता सर।
उसके लिए
एक बार जब चैप्टर पढ़ा हुआ रहता ना सर, तो क्वेश्चन सही आंसर वहाँ अपने आप आता है सर।
नहीं, देखो सुनो, जरूरत की बात बताऊं मैं आपको।
एमसीक्यू
देखो, मैं ये डिनाई नहीं कर रहा जरूरत नहीं है। जरूरत तब है जब आप अपने आप को पांच छह बार नेट प्रैक्टिस बोलते हैं ना, वो करना चाहते हैं तब, ठीक है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करना चाहते हैं, आप अच्छा से पढ़ा हुआ है, तो वहां जो मैच होता है, क्योंकि आपका मैच एक लाइन में बोल्ड होने वाला नहीं है कि एक बार आउट हो गए तो आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको सौ क्वेश्चन आते हैं, आपका तीस क्वेश्चन बिल्कुल ओके हो गया, बाकी सेवेंटी क्वेश्चन में आपने थोड़ा सोच समझ के लगाया, कुछ में सोच समझ के लगाया तो उसमें आधे चांस हो गया, सही हो गया, तो पचास नंबर आने की पूरी गुंजाइश है, ठीक है। एमसीक्यू अगर आपने पूरा पढ़ लिया है और अब आपके पास कुछ भी करने को नहीं है तो डेफिनेटली आप एमसीक्यू तरफ जाइए, ठीक है। अच्छा, अब आगे बात आती है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, इसको आपको अच्छा करना है तो आपको क्या करना है, जो आपका इकोनॉमी वाला सेक्शन होता है न्यूज़पेपर में, उस इकोनॉमी वाले सेक्शन के न्यूज़पेपर के उस सेक्शन, इकोनॉमिक टाइम्स की बात नहीं कर रहा मैं, क्योंकि इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ने का समय नहीं है हमारे पास। आपके पास डेली अखबार आता है, चाहे ई फॉर्म में आता है, उसमें इकोनॉमिक वाला जो पेज है उसको जरूर देखिए, और कुछ नहीं है तो उसके हेडिंग जरूर पढ़ लीजिए। आपके पूरे क्वेश्चंस इस टॉपिक में वहीं से आएंगे। और एक बात और, इस टॉपिक को हम अपनी क्लासेस में कवर नहीं करते, क्योंकि ये जो टॉपिक है ये करंट अफेयर्स ऑफ इकोनॉमी का टॉपिक है, इसका कोई भी रेडीमेड मटेरियल नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं monetary policy and fiscal policy. ये पॉलिसी जो मॉनेटरी पॉलिसी है, ये आपने कहाँ पढ़ा हुआ है? ये आपने पढ़ा हुआ है JAIIB में। इसका जो बेसिक्स है, बेसिक्स में इसका JAIIB,
उसको जरूर देखिए और कुछ नहीं है तो उसके हेडिंग जरूर पढ़ लीजिए।
किसी की आवाज आ रही है?
आपके पूरे क्वेश्चंस इस टॉपिक में वहीं से आएंगे।
आर्यन राज जी,
और एक बात और, इस टॉपिक।
चलो अब आया जीडीपी कॉन्सेप्ट। आपको बहुत अच्छी बात बताऊं मैं, जीडीपी कॉन्सेप्ट का लेक्चर जिस दिन होगा आप बहुत खुश होंगे उस दिन। इसलिए खुश होंगे, एकदम क्लियर कट कॉन्सेप्ट दूंगा आपको मैं, और कॉन्सेप्ट आपका, आपका क्लियर होगा तो दो चार फॉर्मूले हैं उनको याद कर लिया आपने, आपका कहीं भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला।
ठीक है, अब बात आती है यूनियन बजट। ये भी एक कम पेज वाला टॉपिक है। आप यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे यूनियन बजट में केवल आपके सेवन एट पेजेस हैं, उसमें से भी हेडिंग है वगैरह वगैरह, तो ये भी हमारा वो रहेगा। और ये जो challenge facing in Indian economy, ये टॉपिक और इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, ठीक है, सिक्स सेवन और इलेवन, सिक्स सेवन और इलेवन टॉपिक आपके, आपकी अवेयरनेस पर डिपेंड करते हैं। अगर आप अवेयर हैं, न्यूज़पेपर रीड करते हैं, उनको लिंक करते हैं, उन चीज़ों को जो भी आपने थ्योरी पढ़ी है उसको लिंक करते हैं, तो आपके बेस्ट हो सकते हैं। ठीक है, अच्छा, ये जो मॉड्यूल ए मैंने आपको बताया, आपको कैसा लगा? एक दो लोग अपना व्यू थोड़ा दें।
हाँ पढ़ा हुआ है सर, पिछले साल स्केल वन के लिए तैयारी की थी पीएनबी में, तो तूर सर का वीडियो देखे तो ऐसा लग रहा है कि सब कवर किया हुआ है, तो दिक्कत नहीं होगी पढ़ने में।
हम्म हम्म गुड, हाँ बिल्कुल, जिसने मैंने बताया ना आरबीआई ग्रेड बी की तैयारी करी है, प्रमोशन की तैयारी करी है, उन लोगों के लिए ये जो टॉपिक है ये अच्छा होने वाला है, क्योंकि वही चीज जो उन्होंने थ्योरी पढ़ी होगी उनके लिए, और दूसरा उनके लिए जो लोग अभी प्रमोशन में जाने वाले हैं, जो लोग अभी प्रमोशन में जाने वाले हैं उनके लिए भी ये हेल्पफुल होने वाला है।
और हाँ।
ठीक है, चलो आगे देखते हैं। मैंने आप अपने अकॉर्डिंग कहा कि ये सबसे ईजीएस्ट आपका मॉड्यूल है, तो इसलिए कोई भी इसको लापरवाही से ना ले। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा बात कर लूँ कि थ्योरी और केस स्टडी का क्या रोल।
सर JAIIB पढ़ा ही नहीं है।
तो केस स्टडी में हमारा इन दोनों को बात करें, बॉन्ड इन्वेस्टमेंट और टाइम वैल्यू मनी का, तो केस स्टडी का ऐसा पूरा फाइव मार्क्स का क्वेश्चन तो नहीं आएगा सर, लेकिन दो एक न्यूमेरिकल यहाँ से, दो एक न्यूमेरिकल यहाँ से आ जाए। ठीक है, अब उसके अलावा sampling, correlation, time series, estimation, linear programming और एस्टिमेशन, जो मैथमेटिक बैकग्राउंड के नहीं है उनको ये टॉपिक दो बार समझ तो आप पहली बार में जाएँगे, केवल प्रॉब्लम कहाँ आएगी, फॉर्मूले को लर्न करना और उसको वैल्यू को पुट करके आंसर निकालना। समझने में दिक्कत नहीं आने वाली, केवल उसको मेमोराइज करना।
हाँ ठीक है सर, फिर दिक्कत नहीं।
ठीक है, तो उसको करने के लिए आपको पड़ेगा जरूरत। तो यहाँ पर इसकी केस स्टडी की बात करूँ तो इसमें जो है तीन केस स्टडी आ सकती हैं और तीन कॉमनली थ्री कहीं से आ सकती हैं। ठीक है, बाकी और जो टॉपिक की बात करूँ, ये जो है ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मार्क्स के मॉड्यूल है। ठीक है, अब मैं एक बात और बोलता हूँ कि जो ए मॉड्यूल है और बी मॉड्यूल बहुत अच्छे से करता है उसके भी पास होने के चांस बनते हैं। उसका रीजन, जो डी मॉड्यूल है वो आपका JAIIB में से बहुत सारी चीजों को लेके चलता है, यानी 50 और 70 मार्क्स का आप कवरेज मानते हैं उसे, उसमें से जो भी क्वेश्चंस ऐसे हैं जो JAIIB से रिलेटेड है, आपकी प्रैक्टिकल है, एनपीए है, प्रायोरिटी सेक्टर है, बैलेंस शीट है, रेशियो एनालिसिस है, वो काफी कुछ जिसने JAIIB ढंग से किया हुआ उसको हेल्प कर लेते हैं। ठीक है। और हाँ, ये टॉपिक जिसने बीटेक किया हुआ, जिसने बीटेक किया हुआ, जिसने एमबीए किया हुआ है, जिसने सीए का क्लास लिया हुआ है, उनके में काफी सारे टॉपिक अवेलेबल होते हैं। ठीक है, तो ये हमारा बिजनेस मैथमेटिक्स का मॉड्यूल है। और बिजनेस मैथमेटिक्स जैसा मैंने लास्ट क्लास में भी बोला था कि आप सारे टॉपिक के सर्च मारना, सबसे ज्यादा जो वो टॉपिक मिलेंगे आपको वो मेरे मिलेंगे। और सैम्पलिंग भी सर्च करोगे तो 10 बार वीडियो मिलेगा। ठीक है, सैम्पलिंग एस्टिमेशन ढूंढोगे तो 10 बार मिल जाएगा वीडियो, और लोगों के भी मिल सकते हैं एक दो बार। तो इसमें बहुत, अ, अच्छा हमारा होल्ड है। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं मॉड्यूल सी की। सबसे डरावना, सबसे ज्यादा पसीने छुड़ाने वाला टॉपिक ये माना जाता है। मॉड्यूल, वो सॉरी, ABM में सबसे ज्यादा जो घबराहट होती है वो इसकी होती है। इसका रीजन नो फॉर्मूला, इसमें कोई फॉर्मूला, हालांकि एक फॉर्मूला है, एक जगह आएगा बताएंगे, लेकिन फॉर्मूला नहीं है। और ऐसे ही कोई भी मैथमेटिक्स नहीं है। सवाल भी बात करता हूं मैं आपसे, हाँ, मैथमेटिक्स नहीं है। ठीक है, और सबसे बड़ी बात है, आपने इसको थ्योरेटिकल सिर्फ उन लोगों ने पढ़ा हुआ है जिन्होंने एमबीए में एचआर पढ़ा है। उन लोगों के लिए बहुत अच्छा टॉपिक है, उनके लिए स्कोरिंग है। और जिन्होंने एमबीए एचआर से किया हुआ अच्छे वाले, अच्छे कॉलेज से, हाँ ये वो डिस्टेंस वाला नहीं, अच्छे कॉलेज से एचआर से एमबीए किया हुआ है, तो आप इलेक्टिव में, इलेक्टिव में एचआर को अपना ऑप्शन बना सकते हैं अगर आप वेल कॉन्फिडेंट है तो। ठीक है, इसमें सारी वो प्रैक्टिसेस हैं जो हमारी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, आप अपनी ब्रांच में और लोगों से कैसा ट्रीट करते हैं, कस्टमर से कैसा ट्रीट करते हैं, अपने बॉस से कैसे करते हैं, बॉस आपसे क्या करता है, आपकी सैलरी क्या है, आपको प्रमोशन कैसे मिलता है, आपकी वैल्यूज क्या हैं, आपके एथिक्स क्या हैं, आपकी नीड क्या है, ये सब चीजें इसमें कवर की गई। एक ऑर्गेनाइजेशन में ह्यूमन रिसोर्स का बहुत बड़ा पार्ट इसमें कवर किया गया।
ठीक है। और इसके लिए क्या करता है, मैंने बोला नो फॉर्मूला नो मैथमेटिक्स, और जहां पर भी नो फॉर्मूला नो मैथमेटिक्स है वहां पर आपको थॉट प्रोसेस काम आता है। क्या आता है? थॉट प्रोसेस।
और
तो आपका थॉट प्रोसेस अंडरस्टैंडिंग अच्छी है, कॉम्प्रीहेंशन अच्छा है, तब ये हेल्प करता है। ठीक है, मेहनत सबने करनी है, लेकिन इसको अच्छा, जब आप एग्जाम देके आते हैं तो आप बोलते हैं ना, आप एक वर्ड बोलते हैं, आप हिंदी में बोलते हैं सारे क्वेश्चन एचआर से आए थे। क्या बोलते हैं? सारे क्वेश्चन एचआर से आए थे। ऐसा हो सकता है क्या?
नहीं सर होता।
नहीं हो सकता। ठीक है। अच्छा, मैंने अभी जो ऊपर मॉड्यूल लिखे हुए हैं उसमें पहले मॉड्यूल में कितने मार्क्स बोले मैंने?
हम्म। Fifteen to twenty.
Fifteen to twenty, ठीक है। दूसरे में ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव, जरा इसकी वो देखिएगा, fifteen to twenty, twenty to twenty five, ठीक है।
Hmm.
एक और मॉड्यूल है हमारे पास, उसमें फिफ्टीन टू ट्वेंटी है। अगर मैं लोअर साइड लेता हूं तो कितने क्वेश्चन हो गए? फिफ्टी। अगर मैं हायर साइड लेता हूं तो कितने हो गए? सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव अगर यहाँ क्वेश्चन आते हैं तो इसमें से कितने क्वेश्चन आएंगे? थर्टी फाइव, ठीक है। और अगर फिफ्टी क्वेश्चन ही आए तो यहाँ कितने आएंगे क्वेश्चन? फिफ्टी। अब फिफ्टी और फिफ्टी एंड थर्टी फाइव का आप एवरेज निकाल लीजिए, तो यहां तक तो मैं मानता हूं कि फोर्टी टू तक मैक्स टू मैक्स आ सकते हैं, लेकिन मेरा जो एक्सपीरियंस कहता है वो ट्वेंटी फाइव से थर्टी हो सकते हैं, थर्टी से फोर्टी मैं एग्री नहीं करता। और जैसे आप स्वेला बता रही हैं कि कितने थर्टी से फोर्टी फाइव बताया आपने,
Thirty to forty.
Thirty two forty मान सकता हूं मैं। अब Forty भी हायर साइड है, ये लो, लोअर की तो कोई लिमिट है ही नहीं कुछ।
Yes.
तो मैं मानता हूं कि थर्टी क्वेश्चन मान लो, थर्टी फाइव मान लो, ठीक है। और थर्टी फाइव जब हम पढ़ेंगे, थर्टी फाइव में से हमारे सेवन एट भी हो जाते हैं तो भी हमारा इसका काम पूरा होता है, ठीक है, क्योंकि हमारे पास और भी पोर्शन है। और सेवन टू एट आपको ओके होते हैं और सेवन टू एट आपको बाई गैस मिल सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इस बैकग्राउंड से नहीं है तो इस चैप्टर में आप टाइम ज्यादा दे सकते हैं, लेकिन आपका थॉट प्रोसेस अच्छा हो, क्योंकि ये टॉपिक कॉम्प्रिहेंसिव टॉपिक है, ठीक है। लास्ट हमारा आता है क्रेडिट मैनेजमेंट। लास्ट क्या है? क्रेडिट। तो क्रेडिट का मतलब सिंपल सी बात है, लोन्स चलिए अब आगे बात करते हैं जो क्रेडिट मैनेजमेंट। तो देखो ओवरव्यू ऑफ क्रेडिट मैनेजमेंट ये बिल्कुल बेसिक है, लोन के बारे में बेसिक जो JAIIB है। मैं जब JAIIB की क्लास लेता हूं क्रेडिट मैनेजमेंट की, लोन मैनेजमेंट की, तो इस चीज को लेके चलता हूं कि ये आपके काम आने वाला है CAIIB में भी। ऐसी एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल से कोई मुझे बताएगा इस टॉपिक का दूसरा नाम क्या है? एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इस टॉपिक का दूसरा नाम क्या है? रेशियो एनालिसिस। इसका नाम क्या है? रेशियो एनालिसिस, एनालिसिस, ठीक है। और जो रेशियो एनालिसिस है, वही जो रेशियोज आते हैं उसी से आप किसी की बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस का क्या करते हैं, फाइनेंशियल एनालिसिस करते हैं, ठीक है। अच्छा, ये नवीन नरवानी जी ने पूछा है कि दो कोर्स हैं क्या पेड वाले में? बिल्कुल दो नहीं, तीन कोर्स हैं। एक कोर्स है Recorded शॉर्ट टर्म, एक कोर्स है Recorded लॉन्ग टर्म, और एक कोर्स है Recorded प्लस जूम लाइव जिसकी मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। तो मैं बात कर रहा था कि ये जो टॉपिक है हमारा रेशियो एनालिसिस है, और ये जो है फाइव मार्क्स का, जिसको आप केस स्टडी बोलते हैं, वहां देता है, ठीक है। वर्किंग कैपिटल फाइनेंस आपका ये भी अगेन पूरा केस स्टडी के फॉर्म में आ सकता है। टर्म लोन की स्पेसिफिक क्वालिटी जिसमें दी हुई है, क्रेडिट डिलीवरी लोन आप कैसे देते हैं, credit control and monitoring, loan देने के बाद उसका कंट्रोल एंड मॉनिटरिंग मीन्स आप समझिए, बेसिक बताया, लोन करने में क्या देखेंगे, वर्किंग कैपिटल कैसे करेंगे, टर्म लोन, ये जो 28 एंड 29 है आपको पता होना चाहिए कि जो लोन्स होते हैं या तो सीसी होते हैं या टर्म लोन होते हैं, ठीक है। डिमांड लोन भी होते हैं लेकिन इसमें टर्म लोन को कवर किया गया। आपने सैंक्शन कर दिया, उसको देना, उसके बाद उसकी मॉनिटरिंग करना, और risk management and credit rating कि क्या रिस्क है, किस तरह से बातें हैं, ठीक है। और रिस्ट्रक्चरिंग, रिहेबिलिटेशन एंड रिकवरी, इसमें आपका कवर होता है पूरा एनपीए का पूरा सिस्टम, कि जब आपके लोन खराब से हो जाते हैं तो लोन खराब होने पर आप कैसे इसको मेंटेन करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब आप एडवांसेस की परिभाषा, आप केसीसी में बांटते हैं, डिमांड लोन बांटते हैं, फेस्टिवल लोन बांटते हैं, एसएचजी बांटते हैं, और गवर्नमेंट स्कीम बांटते हैं, और पर्सनल लोन बांटते हैं। एक दूसरा, आप इस एसबीएफ के लोन, एमएसएमई के लोन बांटते हैं, आप हाउसिंग लोन बांटते हैं, आप कॉमर्शियल लोन बांटते हैं, आप एलसी वगैरह फाइनेंस जो फॉरेक्स में होता है वो लोन बांटते हैं। तो इन दोनों को मैं आपको बताऊं, अगर आप ये बांटते हैं तो एडवांस तो बांटते हैं, लेकिन इन टॉपिक्स में आपको बहुत बड़ा बेनिफिट नहीं देने वाले। क्यों? अगर मैं बात करूं इतने लोनों की, खासकर से ये दो इधर है, तो इसमें क्या रेशियो एनालिसिस किसी टॉपिक में यूज होता है, बताएं तो आप जरा।
नहीं सर।
नहीं होता, ठीक है। और इन्हीं लोनों में ये रीस्ट्रक्चरिंग, रिहेबिलिटेशन एंड रिकवरी का भी ज्यादा यूज नहीं होता, रिस्क एंड क्रेडिट रेटिंग का भी यूज नहीं होता, मॉनिटरिंग वगैरह भी बहुत खास नहीं चलती है। तो मेरा मतलब आप इशारा समझ गए होंगे। अब बताएं एडवांसेस में कौन काम करता है?
मैं करती हूँ सर। एलसी और
आपका, हाँ सुनीता, ठीक है। आपका बैंक कौन सा है?
कैनरा।
है, केनरा बैंक में ना। तो एलसी आपका एक पोर्शन होता है जो आपके फॉरेन टाइप के लोन्स को कवर करो, यानी एडवांसेस का एक पोर्शन है जिसका नाम हमने फॉरेन टाइप, फॉरेक्स, फॉरेक्स में काम करते हैं आप, ठीक है। लेकिन एलसी में जब आप काम कर रहे हैं तो हो सकता है कुछ एमएसएमई या कुछ ऐसे एक्सपोर्टर को भी डील करते होंगे शायद, ठीक है। अच्छा, क्या आप एलसी वगैरह के साथ कॉमर्शियल लोन में भी काम करते हैं?
थोड़ा बहुत किया हुआ है।
किया हुआ। तो जिन लोगों ने एडवांसेस में काम किया है या कर रहे हैं, वो इस टॉपिक को राइट फ्रॉम द बिगिनिंग 26 से लेके 23 तक, और इसमें मजे की बात है पेजेस भी बहुत नहीं है, पूरा मॉड्यूल 100 पेज में है। पूरा मॉड्यूल कितने पेज पे? 100 पेज पे। तो इसको आपको बहुत अच्छी तरह करना है। जो आपने एक्सपीरियंस लिया हुआ है अपने बैंक में, उसका बेनिफिट आपको लेना है। और मैं जो भी पढ़ाता हूं, मेरे मतलब मैं अपना सेटिस्फेक्शन बताऊं कि मैंने काम किया हुआ है और ऐसा किया हुआ है कि बहुत ज्यादा किया हुआ है, उसका फायदा मिला। Theory, practice, age, different organisation में जॉब, तो ये सब मिला करके उस एक्सपीरियंस को कर रहे हैं। तो आप जहां काम कर रहे हैं वो चीज और ये थ्योरी, इसको मैच कर दीजिए। कहीं पे भी कंट्राडिक्शन मिलता है डिस्कस करिए, जानिए या कुछ करिए, ठीक है। अच्छा हाँ, एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट सुनिए। अनाउंसमेंट क्या है इसी में बता रहा हूं मैं, अनाउंसमेंट नहीं है कि ये जो बी मॉड्यूल है, बी मॉड्यूल के सॉल्यूशन बी मॉड्यूल के सॉल्यूशन के पीडीएफ अवेलेबल है। आप लोग शिकायत करते हैं कि पीडीएफ पीडीएफ, तो पीडीएफ अवेलेबल है किसकी? बी मॉड्यूल के सॉल्यूशंस की, ठीक है। बी मॉड्यूल के सॉल्यूशंस की पीडीएफ अवेलेबल है, एक दो क्वेश्चन नहीं है उसमें, लेकिन आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए और आपके उसके लिए इंपॉर्टेंट है। कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसमें CAIIB में अभी अपीयर हुआ था, वो कुछ कहना चाहेगा इस बी मॉड्यूल के बारे में? किसी कारण से वो
सर मैं मैंने किया था सर अपीयर, मैं हो गए थे।
अच्छा अच्छा, क्या आपका एक्सपीरियंस रहा बी मॉड्यूल में?
अ, सर ज़्यादा फॉर्मूला बेसिस पे तो कुछ आया नहीं था उसमें, बट एक दो एक दो क्वेश्चन पर टॉपिक से आए थे।
हम्म, हाँ, मतलब, अ, पंद्रह बीस मार्क्स के ऐसे मान लेते, ठीक है।
अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेट।
अच्छा, अब मैं आपको एक बार बताऊँ, हैं?
जी सर, आपने जो सर आपने लिखा ना 20 से 25 मार्क, ये वही है।
हाँ, वही है, मैं भी यही कह रहा हूँ।
और सर एक जो, जो भी कोई पढ़ेगा वो डेफिनेशन एकदम डीपली पढ़े।
सर मुझे फोर्टी सेवन आया।
हाँ, डीपली पढ़े,
हाँ, बस मैं इस चैप्टर की इस पूरी यूनिट की खास बात है कि पूरा डीपली पढ़े वो उसको।
बिल्कुल, एक एक कॉमा लाइन पढ़े।
हाँ यस, वो ही डेफिनेशन एजुटी जाता है वहां पर।
हम्म। तो कई बार हम लोग जब बोलते हैं कि इसमें से बहुत ज्यादा आया था, इसमें से बहुत कम आया था, वो इसलिए भी बोलते हैं कि जब हमको बिल्कुल नहीं आता, हर पांचवा क्वेश्चन वही है, तो हम क्या कहते हैं, सब इसमें से आया था। हर पांचवा क्वेश्चन का मतलब बीस परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, और हर तीसरा क्वेश्चन वही हो ऐसा होता नहीं है, हर चौथा क्वेश्चन हो ऐसा हो सकता है, यानी कि बीस से पच्चीस परसेंट मानते हैं हम, ठीक है। तो जो लोग पिछले बार बैठे थे, अपनी कोई भी कमजोरी से ये नहीं कर पाए किसी भी कारण से, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, आ, मैं फिर बारह साल की बात बता रहा हूँ कि मैंने देखा है पहली बार में एक मार्क्स से रुक गए, लेकिन मोटिवेट करा और वो कर लेते हैं। और जो लोग कम वो करते हैं, मतलब कम मेहनत करी इसने, तो उनको कहता भैया मेहनत करो, तो वो मेहनत कर लेते हैं और पास होते हुए देखें। और आपको भी पता है कि आपके बैंक में भी बहुत सारे लोगों ने CAIIB कर रखा है, बहुत सारों ने नहीं कर रखा है, लेकिन बहुत सारों ने कर रखा है, ठीक है। तो अभी एक रिक्वेस्ट आई है कि बीएफएम का भी इस तरह ले, बिल्कुल ठीक, कल जो क्लास है वो बीएफएम की होगी, कल जो होगी वो बीएफएम की होगी, एक एक टॉपिक को है।
जी सर।
और बुक्स मंगाने के लिए मैंने बोला कि बुक्स आप जरूर ले लें, कोई भी ये कहे कि बुक्स के बिना काम चलाना तो वो गलत है।
Sir
ऑप्शनल के लिए मैंने बताया कि जो बीएफएम, कल हम बीएफएम की जब बात करेंगे ना उसमें थोड़ा बात करेंगे, लेकिन बी, हाँ
sir risk risk management risk management.
हाँ रिस्क मैनेजमेंट बताता रहा हूँ, बीएफएम का हाफ पार्ट है,
हम्म, सर फिर भी कवर नहीं हो रहा है वो पढ़ने में।
वो थोड़ा फिर आपको एडिशनल जो उसमें ट्रेजरी वगैरह का दिया वो देखना पड़ेगा।
फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम दिया।
आपके रिस्क मैनेजमेंट में कितने मार्क्स आए थे?
फर्स्ट टाइम दिया मैंने बट फोर्टी किसमें? Forty five.
Risk forty five आए, लेकिन आपने फर्स्ट टाइम दिया था और केवल पाँच छः दिन पढ़ा था ना उसको?
सर वन मंथ पढ़ा सर मैंने फोर्टी फाइव फर्स्ट टाइम दिया था।
अच्छा, फर्स्ट टाइम है। चलो इस बार थोड़ा सा उनका एक्सपीरियंस लीजिएगा, ठीक है।
हम्म।
ये जो मिशन वाला लाइव वाला कोर्स है जिसकी मैं बात कर रहा था, तो इस कोर्स में, इस लाइव वाले कोर्स में कंटेंट में जाएँगे। कंटेंट में जब आप जाते हैं तो वहाँ पर जो इसके सॉल्यूशंस हैं, आप ओल्ड रिकॉर्डेड लेक्चर में गए, ठीक है, और ABM में गए। ABM में ही एक ये है लिखा हुआ है important numerical for B module लिखा हुआ है। इसको आप खोलेंगे तो जितने भी यूनिट हैं, यूनिट थर्टीन, देखिए अब मैं जो आपको बता रहा था क्यों प्रॉब्लम होती है, ये जो टाइपिंग यहाँ पे हो रखी है सामने, ये वर्ड में नहीं हो सकती, ठीक है। तो इनके सॉल्यूशंस हमने यहाँ दिए हुए हैं और सॉल्यूशंस उसी को समझ में आएँगे जो चैप्टर को हमारी लेक्चर से सुनता है, ठीक है। इसमें अधिकतर हमने ये देखिए, इसमें सब कुछ कर रखा हमने, क्वेश्चनों को पूरा सॉल्व किया हुआ है, इसमें बताया हुआ है, और वैसे तो एक्सप्लेन करेंगे ही क्लास में। तो ये हमने चैप्टर जो है इस तरह से कवर किया हुआ है इसमें, जो न्यूमेरिकल्स वाला, बिजनेस मैथमेटिक्स वाला, ठीक है। इसमें ग्राफ वगैरह की कहीं जरूरत पड़ी है या कुछ पड़ा तो सब उस तरह बनाने की कोशिश करी गई है ये, ठीक है। ये सर्कुलेट नहीं होता, फिर भी किसी ने सर्कुलेट कर दिया तो अलग बात है, लेकिन हमने किया नहीं है इसको सर्कुलेट, ठीक है। ये देखिए पूरा इसमें सॉल्यूशन दे रखा हमने, ठीक है। ये आपके कोर्स में अवेलेबल है, रेडीमेड अवेलेबल है। जो हम बात कर रहे थे उसकी बीएफएम की, वो हम कल करेंगे। अभी आपको कोई भी मन में कोई बोझ हो, कोई सवाल हो, तो अभी हम क्लास नहीं ले रहे, आप पूछिए, आपके लिए session over to you.
sir हमारे पास कितना टाइम है ये बता दीजिए।
आपके पास टाइम ऐसा है, एक तो एग्जाम का डिस्प्यूट है कि कब होगा। मोस्ट प्रोबेबली जो इनका कैलेंडर होता था वो मई जून होता था, तो मई जून क्योंकि अभी चल रहा है हमारा मार्च, जब तक JAIIB का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं करते, अभी इन्होंने JAIIB का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया, आपको तो आंसर आ गए कि भैया इतने मार्क्स आए, लेकिन ऑफिशियली डिक्लेयर करने से पहले जो आप लोगों के ऑब्जेक्शंस होते हैं, अच्छा मैंने ग्रुप में एक एलआरएबी वालों को एक टिप्स दिया था कि वो लोग आईआईबीएफ को क्लेम कर सकते हैं वन मार्क्स का, जो डिस्ट्रिक्ट कंज्यूमर रिड्रेसल फोरम वाला था ना, कमीशन वाला, जिनका वन मार्क्स का शॉर्ट हो रहा है वो करके देखिए, क्या पता आपका मतलब जो है भगवान आपकी सुन ले, है ना?
सर
हाँ।
सर इसमें एक चीज पूछना है, जैसे इसमें बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो JAIIB से रिलेटेड है।
हम्म।
आप सर जिन्हें JAIIB पढ़ा ही नहीं है बिल्कुल सर, उनके लिए तो प्रॉब्लम होगी सर।
बिल्कुल है।
जैसे कि तुक्के से निकाल दिया, मैंने भी तुक्के से ही निकाल दिया सर।
नहीं, वो तो अगर आप उन टॉपिक को बिना पढ़े हुए फिर पहुँच जाएँगे CAIIB में तो तो डेफिनेटली प्रॉब्लम है। हम तो पूरा कवर करेंगे ना,
हम्म।
जी जी सर, जी सर, फिर सर रिपीट होगा।
हम तो लाइन टू लाइन कवर करेंगे ही ना।
जी जी सर, जी सर, जी सर।
ठीक है,
और सर ये मॉड्यूल सी के बारे में कुछ बता दीजिए।
सर जो लेटेस्ट JAIIB करके आए उन्हें बहुत बेनिफिट मिलेगा।
मॉड्यूल सी के बारे में क्यों इतना हार्ड है क्या वो?
एक मिनट, हार्ड नहीं है, मीन्स कुछ थ्योरी ऐसी होती है जिसमें सत्संग आपने दो घंटे सुन लो, दो घंटे बाद जब उठ के घर पहुँचते हो तो जितनी बातें उसमें ना करने को बोली होती है वही सारी करते हो उस दिन। मीन्स एक ऐसा स्पिरिचुअल टॉपिक टाइप का है, इसमें आपके साइकोलॉजिकल बिहेवियर की थ्योरीज होती हैं कि आपकी पर्सनैलिटी क्या होती है, पर्सनैलिटी को कैसे बदलते हैं और काम कौन लेने वाला कैसे होता है, एचआर की प्रैक्टिस कहाँ अच्छी है, सैलरी कैसे सेट की जाती है, ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं क्योंकि आपने पहले पढ़े नहीं। एमबीए एचआर को छोड़ करके ये टॉपिक कोई नहीं पढ़ता है। एमबीए एचआर को छोड़ के आपका कॉमर्स वाला भी नहीं पढ़ता है, आपका बीए वाला भी नहीं पढ़ता है। हाँ, जिसने साइकोलॉजी पढ़ी होगी उसने कुछ थ्योरीज पढ़ी होगी। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ हवा है, हम लोग जो है इसको इस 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 टॉपिक को एग्जाम से थोड़ा सा पहले लगातार क्लास से कवर करते हैं। उसका रीजन वही है जिसे मैंने बोला,
सर क्वेश्चन बुक में से डायरेक्ट रहता है या मतलब ऐसे लॉजिकल टाइप रहता है?
मैं बताता हूँ आपको इसका एक्सपीरियंस ये है कि अगर थर्टी क्वेश्चन आए तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपको पाँच से सात ही मिलेंगे,
हाँ। ओके।
बाकी क्वेश्चन उस टॉपिक के पूरे कॉन्सेप्ट को लेके केस स्टडी बना। जैसे मैं बताता हूँ, एक ब्रांच थी मेट्रोपॉलिटन एरिया में थी, वहाँ पर अधिकतर रिटायर्ड आर्मी पर्सन रहते थे।
हम्म।
उस ब्रांच का डिपॉजिट बहुत गिरता गया, एजीएम ने मीटिंग में बुलाया, उसने उसको बहुत डांट लगाई, उसको ट्रांसफर की धमकी दी, और फिर ऐसा हुआ, फिर वो भी जो ब्रांच में था उसने ये सोचा, और उसकी एज थर्टी ईयर थी, तो ऐसे की कहानी लिख दी, और उस कहानी के बाद उस टॉपिक की थ्योरी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेगा कि इसमें ब्रांच मैनेजर का बिहेवियर किस टाइप का था, एरोगेंट था, सजेस्टिव था, इस तरह से ऐसे क्वेश्चंस होते हैं।
ओके ओके, फिर जब आप कंसेप्ट क्लियर कर देंगे तो सही आंसर दे के जाएँगे
ठीक है, कंसेप्ट होना जरूरी है। और कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट में जो हेडिंग नहीं होते हैं कि भैया पर्सनालिटी इतने तरह की होती है, कोई टेक्निकल पर्सन होता है, कोई स्पिरिचुअल होता है, कोई आर्टिस्टिक होता है, कोई एथलेटिक्स होता है, तो कैसा काम करेगा क्या, इस तरह से।
हम्म हम्म।
ठीक है,
सर इसमें एवरेज न्यूमेरिकल वर्सेस थ्योरी का कितना रेशियो रहता होगा?
सी मॉड्यूल में
नहीं सर पूरे टॉपिक में ही सर पूरे।
पूरे पूरे फिफ्टी फिफ्टी,
अच्छा सर।
जो कि मैंने जैसे बत केस स्टडी बताई थी। देखो न्यूमेरिकल, हाँ एक चीज और क्लियर कर देता हूँ कि न्यूमेरिकल एज सच की बात करें, जिसको केस स्टडी भी बोलते हैं, लेकिन प्योरली अगर न्यूमेरिकल की बात करें तो मैं जो है इसको ग्रीन कलर से लिखता हूँ। न्यूमेरिकल की बात करते हैं, न्यूमेरिकल का हमारा यहाँ से और ये दो टॉपिक, ये प्योर न्यूमेरिकल है, मतलब न्यूमेरिकल आते हैं इसमें, थ्योरी भी आ सकती है न्यूमेरिकल, और ये तो पूरा कहना चाहिए पूरा मॉड्यूल ही क्या है, न्यूमेरिकल है। ठीक है, एचआर में एक थोड़ा सा परफॉर्मेंस वाले में दो मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है बस।
जी सर।
ठीक है, इधर आपके दो केस स्टडी इसमें से आ सकती है क्रेडिट मैनेजमेंट की, जिसमें से एक तो रेशियो एनालिसिस की हो सकती है, ये जो केस स्टडी है, और एक आपका एनपीए से रिलेटेड पाँच का भी आ सकता है, टू का भी आ सकता है। तो इस तरह से मतलब मेरा कहना यह है, आप फिफ्टी फिफ्टी हाइब्रिड यूनिट है मतलब पूरा, ठीक है, तो उसको आप इस तरह से देख सकते हैं। ठीक है,
और इसमें भी मार्किंग स्कीम पॉइंट फाइव का एक मार्क दो मार्क का क्वेश्चन रहता है, सभी एक एक मार्क का क्वेश्चन?
आ, कमलेंदु ना, ये इसमें बिल्कुल क्लियर कट सारे क्वेश्चन वन मार्क्स के हैं, जैसे JAIIB में होता है ऐसा नहीं होता, हंड्रेड क्वेश्चन आएँगे, हंड्रेड क्वेश्चन वन मार्क्स के होंगे सारे।
Okay hundred marks, okay sir, ठीक है, ये यही जानना चाह रहा था।
ठीक, हाँ, और एक चीज और, फर्स्ट पेपर की बात करें या सेकंड की बात करें, जो इंडिविजुअल इंडिपेंडेंट वन मार्क्स के क्वेश्चन होंगे वो बीस तक मिलेंगे। बोलो।
सर JAIIB रिलेटेड पूछना चाहती हूँ। सर एक्चुअली मेरे दो पेपर क्लियर हुए हैं, मगर पता नहीं चलता है सर ये कौन सा मतलब अटेम्प्ट है।
हाँ बोलिए। हाँ
मैं पहले भी अपियर करती थी मतलब।
अच्छा, आप मुझे बस एक सवाल का जवाब दीजिए, आपने फर्स्ट टाइम कब अप्लाई किया था?
सर वो तो याद नहीं, कभी कभी मैं फैमिली एक बच्ची है ना, वो टाइम कभी कभी जा नहीं जा पाती थी, अपियर अप्लाई करती थी,
हाँ अच्छा ठीक है, अभी आप क्या कंटिन्यूअस अप्लाई कर रहे थे?
कंटिन्यू अप्लाई कर रही थी। यस सर।
कोई गैप किया आपने कभी?
यस सर।
अगर थ्री पेपर, आपको कोई पेपर निकला तो नहीं ना?
हाँ दो पेपर निकले हैं सर, फर्स्ट और थर्ड। दो सेकंड वाला मेरी एक फैमिली के प्रॉब्लम से एग्जाम देने के लिए नहीं जा पाई।
नहीं, फर्स्ट कब निकला?
थर्ड,
अभी इसी इसी टाइम निकला?
हाँ फर्स्ट थर्ड अभी इस टाइम निकला।
अभी निकला। तो आप जब आप अप्लाई करने जाएँगी, अगर आपको केवल सेकंड दिखाएगा
यस सर
तो आप समझिए आपको ये बेनिफिट मिला है। और अगर वो कहेगा तीनों ऑप्ट करिए तो इसका मतलब आपका ये चांस, ये पीछे वाले पेपर जो पास हुए थे ये लैप्स हो जाएँगे। क्योंकि अगर आप मेरे को ये क्लियर कट बता दें कि अभी लास्ट टाइम पहली बार कब भरा था आपने फॉर्म, तो मैं कुछ कैलकुलेट कर पाऊँगा।
लास्ट टाइम मतलब वो जो नवंबर में एग्जाम था उसके पहले भरी थी सर।
देखो अभी आपका एग्जाम हुआ मार्च या फरवरी में, अभी पैच इससे पहले एग्जाम हुआ था अगस्त 21 में, उससे पहले दिसंबर 20 में हुआ था, और उससे पहले हमारा हुआ था दिसंबर 19 में, और फिर जून 19 में, फिर आपका जून से पहले दिसंबर 18 में। तो ये जो गैप हुआ था इस तरह हुआ था। तो अब आपको कुछ याद है तब हम कैलकुलेट कर सकते
सर मैं एक्चुअली भर्ती थी एग्जाम देने के लिए कभी कभी नहीं जा पाती थी।
हम्म। नहीं जा पाते थे ना, तो आपको यही देखना पड़ेगा।
तो इसी की वजह से।
या आपको अपना कोई स्टूडेंट बताएगा क्या IIBF ऐसा रिकॉर्ड प्रोवाइड करता है कि लॉगिन करने पर मालूम हो जाए,
सर होता है सर।
हाँ सर पता चलता है।
पता लग जाता है?
सर होता है सर। बिल्कुल सर, उसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे ना, जिसमें मोस्टली फीस पड़ती है ना सर, क्योंकि सर फर्स्ट टाइम जब अ, करते हैं लॉगिन ना।
<laughs> नहीं नहीं, रजिस्ट्रेशन करते समय नहीं बोल रहा हूँ मैं।
नहीं नहीं,
सर एक उसमें फी उसमें फी पेमेंट का रिसिप्ट होगा, वो कब कब अप्लाई किया उन्होंने वो पता चलेगा उसमें, उसके ट्रांजेक्शन में।
अच्छा, मतलब पेमेंट डिटेल मालूम हो जाती है।
हाँ पेमेंट डिटेल में मालूम हो जाएगा, पेमेंट डिटेल में रहेगा उन्होंने कब कब अप्लाई किया और कितने टाइम अप्लाई किया है।
हाँ, तो वो देख लीजिए कौन से सेक्शन में मिलेगा, वो लॉगिन करके मिलेगा।
वो देखने के बाद उनको मिल जाएगा।
सर कहाँ पर
हाँ लॉगिन करके मिलेगा,
तो आप भी ग्रुप में हैं, आप
मिलेगा sir?
लॉगिन करके वो मिलेगा उसमें।
हाँ अभी आप मधुस्मिता, अभी आप जो जेंट्स बोल रहे थे कौन थे वो?
मैं सर अफरोज आलम बात कर रहा हूँ, फर्स्ट टाइम परचेज किया course आप।
फिरोज आलम, अफरोज आलम।
जी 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 सर। सर मेरा एक क्वेश्चन भी था कि सर एचआरएम में एचआर, हाँ
हाँ, तो अफरोज आलम जी आप JAIIB के हैं CAIIB के हैं?
सर मैं CAIIB का हूँ।
तो आप JAIIB ग्रुप में थे?
नहीं सर मैं नहीं था, मैंने वन ईयर हो गया मुझे JAIIB क्लियर किया।
अच्छा, अभी आप CAIIB में हैं, तो आप वो ग्रुप वो स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा अगर, हाँ भेज दिए तो या हमको शेयर कर दीजिएगा, हम भी दे देंगे।
हाँ ये वन ईयर हो गया। हाँ मैं उनको शेयर कर दूँगा ग्रुप में, वो ग्रुप।
ठीक है।
Thank thank you sir, thank you.
सर एक क्वेश्चन था मेरा Sir, एक जैसे CAIIB के पेपर में लास्ट टाइम मैंने दिया था तो उसमें एचआरएम में एक पैराग्राफ दे देते हैं सर, फुल पैराग्राफ देते हैं और उस पर केस स्टडी होता है।
हाँ हाँ
तो वो जो पैराग्राफ है वो पैराग्राफ के अंदर से ही उसका सॉल्यूशन है या वो बुक के कॉन्सेप्ट से वो मैच करता है या मुझे बुक का लगेगा?
हाँ। नहीं, कॉन्सेप्ट तो बुक का ही लगेगा।
वो जो पैराग्राफ रहते हैं, हम्म,
कॉन्सेप्ट, और हो सकता है उसमें पैराग्राफ में कुछ भी ऐसा नहीं हो जो बुक बुक में है।
हाँ वही चाहिए कि कुछ भी उसमें समझ नहीं आता पैराग्राफ पढ़ने के बाद।
आपको सिचुएशन समझनी है, थॉट, थीम समझनी है, और आंसर थ्योरी सही जाएगा उसका।
ओके ओके ओके, वही मैं <laughs> सोच रहा था कि इतने सारे पैराग्राफ पढ़ने के बाद इसमें मिलता कुछ नहीं है <laughs> तो टाइम सर ले, ले जाता जाता।
हाँ हाँ, नहीं उसकी स्ट्रेटजी है। देखो मैं आपको बताऊँ, एचआर किन लोगों को टफ लगता है, जिनका कॉम्प्रीहेंशन का स्टैंडर्ड अच्छा नहीं है।
हम्म,
मीन्स कुछ ऐसे लोग होते हैं कि दो पेज का एक पैराग्राफ पढ़ के पहला लाइन भी याद रखते हैं।
जी।
ऐसा होता ना कि चौथी लाइन पढ़ी, फोर्थ लाइन फर्स्ट वाली भूल गए क्या कह रहा था।
यस सर। हम्म ओके।
तो जिनका कॉम्प्रिहेंशन अच्छा होता है उनके लिए बहुत अच्छा होता है चार।
और सर मैं आपको thank you बोलना चाहता हूँ, मैंने JAIIB निकाला था, लास्ट वन ईयर हो गया मुझे, मैंने आपके फ्री वीडियो से निकाले थे और वो सिर्फ मैंने फिफ्टीन डेज ही पढ़ा था और वन नाइट वाले क्लास जो थे उससे ही देख के मेरा तीनों मतलब एक अटेम्प्ट में निकल गया सारा।
हम्म। गुड। हाँ।
इसके पहले मैंने काफ़ी टाइम किया, ट्राई किया, बट वो बुक की रीडिंग तो एक्चुअली चली जाती है ना सर, पहले हम लोग कंटिन्यूस रहते हैं फिर हाँ तो फिर तो उस समय मैंने आपके वीडियो देख के हाँ जी जी।
हाँ वो चलिए कॉन्सेप्ट और याद रहना। हाँ। चलिए अभी आप CAIIB भी करेंगे लगातार।
सर एक चीज और पूछ रहे थे, मेरे पास पुरानी बुक्स हैं सर 2017-18 वाली, सर चल जाएंगे या न्यू लेना पड़ेगा?
वाइट कलर का कवर है। पब, पब्लिकेशन जो है सेकंड एडिशन है 2018 का, सेकंड एडिशन है 2018 का। रिटेल की बुक कुछ दिनों के लिए रुक जाइएगा लेने से पहले। और किसी को कुछ पूछ, पूछना है पूछ लीजिए।
सर मेरा ये कहना था कि सर स्टार्ट कौन सा मॉडल से कर रहे हैं सर?
हाँ। आपका educational बैकग्राउंड बताइए।
सर मेरा बीकॉम है सर।
बीकॉम है, आप पहले यूनिट से शुरू करिए, क्योंकि इकोनॉमिक्स पढ़ी होगी थोड़ी बहुत उसमें।
जी।
बीकॉम में भी थोड़े इकोनॉमिक्स के टॉपिक होते हैं ना।
जी सर, काफी टाइम हो है।
सर मैकमिलन की जगह एन एस तूर सर का नोट्स कैसा रहेगा सर लेना?
हाँ, कल इस पे भी बात हो रही थी कुछ। हमारी बात ये हुई थी कि एक स्टूडेंट ने पूछा था कि जब हमने आपका कोर्स लिया है तो तूर सर का क्यों लें। बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्या होता है कि आपने एक बुक से अच्छा पढ़ लिया, फिर आपको ये लगता है कि कुछ और चीज़ कहीं चीज़ रह गई हो, कुछ अलग तरह से एक्सप्लेन करी हो। कई बार आपने देखा हो जब आप स्कूल डेज में थे तो केमिस्ट्री की बुक भी तीन राइटर की खरीदते थे। क्यों खरीदते थे तीन राइटर की? इसका जवाब ये है कि प्रेजेंटेशन का कहीं-कहीं फर्क होता है और किसी-किसी टॉपिक में कोई प्रेजेंटेशन अच्छा है, कुछ और अच्छा है। दूसरा, तूर सर का, अ, जो मटेरियल है वो ऑथेंटिकेट मटेरियल है और कॉम्प्रिहेंसिव है, मीन्स क्लब किया हुआ। ऐसा नहीं कि एक पीडीएफ दो पीडीएफ और ये बुक के फॉर्म में है। आप उसे ना लें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप बुक से पढ़ रहे हैं और हमारे लिए कर रहे हैं सफिशियंट है। ऐसा थोड़ी कि सब लोग वही लेके पास हो रहे। कुछ लोग जो कहीं कुछ नहीं देख रहे वो सिर्फ उनका मटेरियल भी लेके पास करते हैं। कुछ लोग सिर्फ यूट्यूब फ्री से भी पास करते हैं, कुछ लोग विदाउट कोचिंग भी पास करते हैं। हर तरह का करेक्टरिस्टिक्स है। हम तो अपनी क्लास के लिए इसलिए बुलाते हैं कि जो हम बोलते हैं वो आपके कानों में रियल जो आवाज़ आती है उसका बहुत बड़ा फर्क पड़ता है।
ठीक है, तो वो केवल एक समराइज, ऑथेंटिकेटेड और सिस्टमेटिक मटेरियल मिलता है, और उसका फायदा भी तभी मिलता है जब आपने उस टॉपिक को किसी टीचर की हेल्प से समझ रखा है। अच्छा रिवीजन होने के लिए होता है, हमारा कोई कंपल्सन नहीं है। ये आपके ऊपर रहता है कि आपको वो इन्वेस्टमेंट करना चाहिए नहीं, ये आपके ऊपर है। और जो कोर्स की वैलिडिटी है, एक पूछा हुआ सवाल, जो हमारा एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम जो, जो अभी हमने उसकी अगस्त रखी है, क्यों रखी है कि वो एग्ज़ाम को अगर जून जुलाई तक भी ले जाते हैं तो हमें कोई प्रॉब्लम ना रहे, हमें एक्सटेंशन ना करना पड़े, क्योंकि एक्सटेंशन करते हैं तो उसमें इंटरनेट हैंडलिंग चार्जेस देने पड़ते हैं। तो हमने पहले से ही उसकी जो वैलिडिटी है उसको एक्सटेंड किया हुआ, हमने अपनी गुंजाइश को पूरा वो करके रखा हुआ कि कहाँ तक वो कोर्स की वैलिडिटी हो सकती है। और कोई क्वेश्चन? ये आपको एक्सपायरी दिखा देते हैं हम लोग। हमने एक्सपायरी बहुत खींच के रखी हुई है, 30 सितंबर 2019 22 तक। जुलाई में हो, अगस्त में हो, सितंबर में हो, यहाँ तक तो हो ही जाएगा एग्जाम, वहाँ तक रखी हुई है। ठीक है,
सर व्हाट्सएप ग्रुप किस नाम से? बहुत सारे हैं सर, एक ही कॉमन व्हाट्सएप ग्रुप है
नहीं पेड वालों का, जूम लाइव वालों का अलग है। आपका अभी JAIIB अब कब हुआ था? आप ग्रुप में हो किसी
सर, दो हज़ार सत्रह में हुआ था सर। हाँ, एक ग्रुप में ऐड किया है जो क्या नाम है उसका?
जिस जिसमें जूम का लिंक आता है?
हाँ सर, अभी जो लिंक ये वाला, ये जूम का सर लिंक इसी में, इसी में आया था, मिशन लाइव टू थाउजेंड।
हाँ, उसी ग्रुप में, उसी ग्रुप में, उसी ग्रुप में।
जी जी सर,
ठीक है, चलिए।
ओके सर।
और स्ट्रेटजी जो बताई है बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है, और सुबह सर ने डिस्प्ले करके बता दी, हमने आपको उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके और बता दिया, और ये हमने आपके उसको एजुकेशन से जोड़ा कि किन एजुकेशन वालों के लिए कौन सा मॉड्यूल आपको अच्छा लगेगा, उस तरह जोड़ा है। ठीक है, चलिए, थैंक यू सो मच। और एक आध क्वेश्चन इसमें यूट्यूब में रह गया, मैं उसका आंसर कर दूं जरा। इलेक्टिव पेपर चेंज हो सकता है? नहीं, इसका कोई ऑप्शन नहीं है। अगर ओल्ड सिलेबस में फॉर्म फिल करते हैं तो पास नहीं होते। देखो, इसका क्वेश्चन का जो जवाब है मेरे पास भी नहीं है, वो इसलिए है कि इनकी पॉलिसी क्या रहती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सपोज कीजिए आपके दो पेपर निकल गए, एक रह गया और इन्होंने नया सिलेबस इंट्रोड्यूस कर दिया, तो क्या आपको उसका वेटेज देते हैं, नहीं देते हैं, क्या करते हैं, ये इनके ऊपर। मेरा जो एक कॉमन सेंस कहता है कि सब्जेक्ट का वेटेज तो मिलेगा, जैसे ABM निकाल दिया, ABM का वेटेज मिलेगा, जो नया आएगा उसको आपको ऐड करना पड़ेगा।
संतोष कुमार जी पूछते हैं, मैंने Recorded क्लास ली हुई है, क्या मैं उसको जूम में कन्वर्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकते हैं, आप डिफरेंस पेमेंट देके अपग्रेड करा सकते हैं। आप उसके लिए एट जीरो जो नंबर है उसमें कांटेक्ट कर लीजिएगा।
Sir old class old syllabus के कितने चांसेस हैं सर अभी?
भाई एक तो ये तो है ही जो जून जुलाई में होगा, दूसरा जो दिसंबर वाली बात कर रहे हैं उन्होंने थोड़ा गोलमोल लिखा हुआ है।
जी सर।
उन्होंने लिखा है दिसंबर 2022 और लेटेस्ट बाई मई 23। अब कुछ नहीं कह सकते, ठीक है भाई। मैं तो कह रहा हूं आने वाले एग्जाम में पास कर लो, झंझट छोड़ो सब,
जी सर <laughs> कोशिश करेंगे।
करिए। मेहनत तो हमें करनी पड़ेगी, CAIIB कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि मेहनत नहीं करेंगे तो CAIIB होने में थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है, ठीक है। आप खुद पढ़ें, मैं ये नहीं कह रहा हमारा कोर्स, आप खुद पढ़ें, फ्री में पढ़ें, ऑनलाइन पढ़ें, जितने भी सर लोग पढ़ा रहे हैं यूट्यूब में उनको, उनको पढ़ें, कुछ भी करें, ठीक है। चलो ठीक है, ओके, थैंक यू सभी को।